तो काईजर आप देख सेकते हैं सुबह सुबह आज ये चॉप ने क्या कर दिया है मेरा पूरा का पूरा पार्किंग वाला एरिया खराब कर दिया है वाई कितना जादा गंदा हो रखा है और अब मैंने उस चॉप को पाला है तो साफ तो मुझे ही करना पड़ेगा तो ये सारा का सारा जो गंद मचाया है चॉप ने वो सारा का सारे इस जज़्बिन में डालना पड़ेगा अब ये इतना जादा कौन हगता है इतना तो मैं इसको खाना भी नहीं देता जितना इसने यहाँ पर हग दिया है लगता है अब ये पूरा का पूरा मुझे ही साफ करना पड़ेगा बहुत ही जादा कदी बद्बू आ रही है मुझे तो लग रहा है मैं इसको कई सूंके भ्योंच न हो जाओ रुक जाओ यार कुछ मास्क वास पहनना पड़ेगा वरना पक्का भ्योंच हो जाओंगा ऐसे मैं इसको साफ नहीं कर सकता अब ये चौप फुड़ा कम खाना खाएकर इधर भी इसने हक रखाए चलो जादी से मास्क पहन के आते है तो काईजर अभी आप देख सकतो मैंने पहन लिया ये ऑक्सिजन मास्क क्योंकि अरवा की जो बद्बू है उसमें ना ऑक्सिजन आती है ना कार्बन डाउक्सिट कुछ भी आता पर बहुती साथ बद्बू होती है तो इससे मैं बच जाओंगा चलो पड़ा पड़ते सब का सब साफ करते है ताकि हमारा पार्किंग अरिया बिल्कुल साही हो जाए और अभी-अभी मैंने इसके उपर पैर रख दिया ची मेरा जूता भी साफ करना पड़ेगा मुझे चल दी जल्दी साफ करते इसको तो काईसर आप नहीं सकते हो मैंने पूरा का पूरा साफ कर दिये और ये पूरा का पूरा कचर का डबना बढ़ चुका है और इस मास के अंदर भी बद्बू आ रही है ये सही में बहुत ही जादा गंदी है चल रूँ थोड़ा सास ले रहते है इधर कम से कम सास तो आ रही हो तो मुझे सास भी नहीं ती डंग से आखिर कार मैंने इसको तो साफ कर दिया और मेरे खर वाप पी से चमक चुका है बस इस डश्मिन को यहां से फैकना गई पे ये मेरे खर के आस पास भी रहेगा तो गर में बद्बू आती रहेगी अरे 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 जल्दी ले पकड़ इसको बकड़ अरे बस इसको ही पकड़ने क्या इसको ही पकड़ना है अरे अरे क्या कर रहे हो मेरे उपर काड़ी को चुड़ा रहे हो अरे चल्दी पकड़ इसको अवे लड़के रुक जा अरे अरे क्या होगा मेने क्या कि दिया अरे चल्दी से केट कॉल इसको अंदर डालो क्यों मैंने क्या किया पर कोई सवाल जवाब नहीं वरना गोलियों से भून दूँगा मेरी काड़ी पर कूलिया क्यों मार रहे हूँ बस गेट खुल चुका है जल्दी से इसको अंदर डाल अकिरकार इस काली लड़के को पकड लिया अरे पर मुझे लेके का जा रहे हो चुप चाप एट अब तुझे हमारे बस ही देखेंगे चलो इसको लेके चलते जब बस को बता चलेगा मैंने इस काली लड़के को पकड लिया है तो मुझे बहुत शाबाशी मिलेगी एट लड़के हिलने की बिल्कु को शच्च मत करना वरना मैं तुझे गोली मार दूँगा अरे पर मुझे लेके का जा रहे हो मैंने क्या किया है कोई तो बता मुझे का लेके जा रहे हो चप चाप एट ए बिड़ो लोग मैंने तुमको बोला था एक जने को लाने के लिए तुमने दो दो जने ला दिये अरे बोस वो तोनों को अलग अलग जगे से एकी टाइम पर उठा लिया इसलिए दो दो जने आ गए चलो कोई बात नहीं हमें क्यों यहाँ पर लेके आयो हाँ हमें यहाँ पर क्यों लेके आयो तो बिड़ो लोग मेरी बाथ सुनो, मैंने तुमें यहाँ पर इसलिए बुलाए क्योंकि मेरा एक काम है, अगर वो तुम मेरा काम करते हो, तो मैं तुमें 10 बिलियन डॉलर्स दूंगा क्या? 10 बिलियन डॉलर्स? वो काम तुम दोनों मेंसे कौन करेगा मैं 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 करूगा नहीं नहीं मैं करूगा अच्छा मेले काम तो बताओ करना क्या है मैं ऐसे तुमको वो काम नहीं बता सकता मैं तुम दोनों मेंसे किसी एक कोई काम बता सकता हूँ इसका मतलब तुम किसे एक को मारना पड़ेगा ए बिडियोग ऐको टंब काड़ा लो कि बॉस कड़ब कड़ब में बूग किसको मारो खिसको मारो ये काली लडगे को मैं अए मुझे मत मारना ब्जे मत मारना मैं सिर्फ एक ही बंते को बताओंगा इसलिए दूसरे बंते को तो मर नहीं होगा, फिर चाहे कैसे भी मरो अरे मैं बोल रहा हूं इसको मार दू इसके सर पर तो बाल भी नहीं है ये तो टकला है, नहीं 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 इसे मारो ये तो पूरा काला है अच्छा बिडियो लोग रुको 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 मुझे पता है हमको कैसे डिसाइड करना है कौन की मेरा काम करेगा मैं तुम दोनर के बीच में एक चैलेंज कराऊंगा उस चैलेंज में जो भी जीतेगा वो मेरा काम करेगा और वो जीत सकता है 10 बिलियन डॉलर्स क्या तुम त करते हैं तो चलो फिर तुमको लेकर चलते हैं चैलेंज पार तुम सब का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में यह चैलेंज तुम दोनों के बीच में होने वाला है और इसमें जो भी जीतेगा वो जीत सकता है 10 बिलियन डॉलर्स बस मेरा एक काम करना पड़ेगा और जो हारेगा उसको सीधा सर को पीचो पीच को लिर बड़ेगी चलो मैं बता दो तुमको करना क्या है यह उसे अपनी काड़ी को लेकर जाना है इस पूरे रैंप को कमप्लीट करना होगा तुमको यह सारे के सारे और अब्स्टिकल्स के बीच में जाना पड़ेगा यहां पर है बहुत ही खतरनाग खतरनाग फैंस फिर यह खतरनाग रोटिटिंग प्लैटफर्म इन सब से बचते बचाते जाना पड़ेगा बिल्कूल एंड पे और यहां पर अपनी काड़ी को जंक कराके यहां पर लेंड करना पड़ेगा जो भी लेंड करेगा इस ट्रॉफी के पास उसको यह 10 बिलियन डॉलर्स मिल सकते यहां पर है 2-2 बिलियन डॉलर्स के 4 डाइमंड और बहुत सारा गोल्ड पर याद रखना इस चैलेंज को करने के बाद तुम्हें मेरा में कांग करना पड़ेगा तब ही तुम्हें पैसे मिलेगे चलो शुरू करते हैं सबसे पहले मै चाहूंगा मैं चल्तीज चाके इस चैलेंज को कंप्लीट करके फिर तुम्हारा अगले माला काम कंपिलीट करके 10wo 1200 को मं लूंगा तू तो करता रहेगा और मैं तो साइड बैठा रहूंगा हाँ काल लड़के बैठा रही हूँ मैं ये कम्प्लीट करूँगा तू कहा है सर अभी आप देख सकतो ये टकला गंजा निकल चुका इस चैलेंज को कम्प्लीट करने के लिए देखते हैं क्या ये चैलेंज कम्प्लीट कर पाएगा या फिर ये कहीं पे जाके गरने वाला और इसकी गाड़ी की हालत तो अल्रेड़ी खराब यापे हो चुकी है मैं ये चैलेंज कैसे भी करके चीत कि रहूंगा मैं बहुत ही जाद अच्छी काड़ी चलाता हूँ तुम देखते रहो सारे पंको को मैंने क्रॉस कर लिया बिना बिड़े अब देखो इन मुविंग प्लैटफॉर्म के पीक में से मैं निकलने माला हूँ हट जाओ हट जाओ सब के सब सामने से और मैं यहां से निकल गया अरे यह क्या है और मुझे लगता यह डिस्कॉलिफा हो जाएगा और डिस्कॉलिफा है नहीं हुआ तुम को क्या लगा मैं डिस्कॉलिफा हूँगा मैं तो यह रेज जीत के रहूँगा हट जाओ मुझे मेरे 10 billion चाहिए आ रहा हुँ मैं और ये क्या ये तो बहुत ही आगे चला गया और ये सिधा पानी में ये क्या हो गया तो बिडू वो टकला तो हो चुका है फेल अब बारी तुमारी अगर तुमने इस सैलेंज को कंप्लीट किया तुम ट्राइ कर सकते हो जीतने का 10 billion dollars और अगर तुम उस टकले से पहले कहीं पे गिर जाते हो तो वो काम उस टकले को मिलेगा और मैं तुमें गॉली मार दूँगा नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता कैसे भी करके मुझे ये चैलेंज जीतना पड़ेगा तो बढ़ा आपट से अभी हम गाड़ी में बैटूके चलो यहां से निकलते हैं अरे मुझे बचाओ बहुत ही सा डर लग रहा है बिल्कूल आराम आराम से अपनी गाड़ी को चलाने वाले ता कि हम कहीं पे मर मुरा ना जाएं अरे मुझे बचाओ मेरी काड़ी उल्टोगी मेरी काड़ी बच गए बच गए बच गए बस आराम आराम से चलना में कैसे भी करके ये चैलेंज कॉप्लीट करना है उसके बाद वो डॉना में खतरनाक सा काम देने वाला है अगर उस काम को मैंने कर दिया तो मैं जीत सकता हूँ 10 बिलियन डॉलर्स और मैं कैसे भी करके उन पैसों को चीत करूँगा आप सोचो मुझे 10 बिलियन डॉलर्स मिल जाए तो मैं क्या क्या नहीं कार सकता है तो बड़ावबट से चलते हैं अभी आप देखे तो सामने फूलिष में जाने वाले मैं यहां पे स्पीड बिल्कुल धीरे करने वाला हूँ क्योंकि मुझे पता है मैं बहुत ही जादा तेज जाने वाला हूँ और यहां पर मैंने अपनी काड़ी को कुदा लिया है और यह तो मैं बिल्कुल पर्फेट जरू चाओ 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 और यह खतरनाक सी लेंडिंग और कैसर आप देख सकते हो क्या ही खतरनाक मैंने लेंडिंग करी है और यहाँ पर मुझे ये ट्रॉफी मिल चुकी है और अब बिडू बहुत बढ़िया तू ने ये चैलेंज कम्प्रेट कर दिया इसका मतलब मेरा जो काम है वो तू करेगा और तू चीज सकता है दस बिलियन डॉलर्स और मेरा क्या? मैं क्या करूँगा? बिडू मैंने पहले ही बोला था जो अब ये चैलेंज हा रेगा उसको अपर ठोंक देगा चल बिडू बाइबाइ अरे ये क्या इससे दोसको सही में मार दिया चल बिडू अब तू तैर हो जा मैं तुझे पूरा काम समझाता हूँ चलो काई सर आखिरकार हमें वो काम पता चलने वाला है मैं भी देखो तुझारी ऐसा कौन सा काम है जिसको करने से हमें 10 बिलियन डॉलर्स मिल सकते हैं बताओ उंकल तो बिडू ये काम बहुत खतरनाक होने वाला है इसलिए मैं तुझे 10 बिलियन देने वाला हूँ तो बिडू तुझे लोसेंटोस के प्रेजिडेंट को किड्नैप करना है अगर तुने लोसेंटोस के प्रेजिडेंट को किड्नैप करके मेरे पास ला दिया तो मैं तुझे 10 बिलियन डॉलर्स दूँगा क्या लोसेंटोस के प्रेजिडेंट को किटनेप करना पड़ेगा हाँ बढ़ो लोसेंटोस के प्रेजिडेंट को पर याद रखना अगर कर लिया तो 10 बिलियन डॉलर्स हाँ बात तो सही है अगर काईजर मैंने लोसेंटोस के प्रेजिडेंट को किटनेप कर लिया तो मैं आपढ करो मेरे पास लाना है तुम टेक्शन मतले उस प्रेजिःट को तुमारे पास लादुँगा तुक्राइज हमें अपना काम पता चला है हमें यहाथ सेंटास के स्यंक्ट कोई किदनाइप करके इसके पास लाना है उसके बदने मुझेट 10 मिलने वाले तो वैसे तो बहुत ही जादा इजी काम है तो करना है पर वो प्रेजिडेंट है तो उसके सिक्योरिटी बहुत खतरनाक होती है और वो खुद भी बहुत खतरनाक होता है तो काई जब आपड़ से चलते प्रेजिडेंट की मीटिंग थोड़ी देर में स्टार्ट ह होने वाली है हमें वाद से उसको किड्नेप करना पड़ेगा फिर सोचो एक बार हमें दस मिलियन मिल जाएं तुम क्या क्या कर पाएंगे उन से मैं नइई गाड़ी और होइं एक निया मैं रहे मैं तो आधा लौज सेंटॉंस और मैं कुछ सकता हूं चलो गैसा चैनल आपड़ाँ पर सकते हैं प्रेजिएंड के ऊधाज सकते हूं मैं चुका हो क्जड़ से बाहा और सामने मीटियंग की और करना है और आप देख से असामने हो प्रेजिदेंट है और यहां पर कितनी इसारी सिक्योरीटी है हर जगे पुलिस motivating बुहुत सारे वाला कड़ा है जिसको मैं आपे बारने वाला हूँ यह ले तो एक को थोम ने बार दिया और वहाँ पर मुझे एक और दिखाई देरा है यह क्या इस दो मुझे देख लिया तो काईजर इस सभी के सभी लोगों ने मुझे देख लिया यहाँ पर मैंने सुचाथा जाओंगा यहाँ पर सबको पता चल चुकाईगी मैं आपे घुस चुका हूँ तो मुझे सबको एसा ही मारना पड़े का यह लोगो किसी को इनी चोड़ूँगा चलो फड़ा बट से इन सबको मारते हैं कि सारी की सारी सिक्योरिटी को मारने वाला हो यह लोगो निकलो यह सारी के सारे मिलिटरी वाले पुलिस वाले मुझे आपे मारने लग गए और मुझे उस प्रेजिडेंट को किटनैप करना है चल्दी चल्दी इसको मारते हैं इधर भी इन पुलोगों को मारते हैं और इनको वहाँ पे तोड़े ग्रेनेट से फैग दे हैं प्रेजिडेंट को मार दिया तो वह गुंड़ा मुझे नहीं छोड़ेगा क्योंकि उसने बोला था कि किटनैप करके लाना ना की मारना अपे तू क्या मारना निकल या से और कौन बचा है पता हो जल्दी से सबको मार दूगा सबको भून दूगा मैं आज तो मैं किसी पुलिस वाले को नहीं छोड़ने वाला किसी मिलिटरी वाले को नहीं छोड़ने वाला सबको भून दूग यह आपर प्रेजिडेंट की कारेच जो कि मैंने पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय कर दिये इन में से एक गाड़ी मुझे भी चाहिए ताकि मैं उस प्रेजिडेंट को इन गाड़ें में बिटा सकूँ प्रेजिडेंट से चलते हैं जितने लोग बीच माएंगे उन सब को मारने वाले और प्रेजिडेंट को किड्नैप करते हैं और प्रेजिडेंट सर क्या आने आपका अरे अरे ये तुम क्या कर रहे हो ये तुम क्या कर रहे हो मेरे सारे लोगों को मार दिया ये तुमने क्या कर दिया आप चुप चाप से मेरे साथ चल लो वरना मुझे आपको भी मारना पड़ेगा सीधा बेजे में गोली चाहेगी और आप इन सब लोगों की तरह मड़ जाओगे चलो प्रेजिडेंट सर चुप चाप मेरे पीछे आते रहो कोई भी ओशारी मत करना मैं कुछ ने करूँगा मुझे मत मारना चलो चलो फड़ा फड़ से गाड़ी के अंदर बैटो वरना कोली मार दूँगा तो काईजर आप देख सकतो अब ये प्रेजिडेंट अमारे साथ बैठ चुकआ इसको लेके आँसे निकलते बच्चे तुम ये कहा कर रहे हो मुझे क्यों किट्नेप कर रहे हो अरे प्रेजिडेंट सार रुको रुको सब बताऊंगा क्या बच्चे तुम ये सब दस बिलियन डालर्ट कर रहे हो मैं तुमें और पैसे दूँगा अरे मुझे पागल मत बनाओ आप मुझे पैसो को लालाच देना चाहते हो ताकि मैं आपको छोड़ दू नए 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 मैं तुम्हें पैसो को लालाच ने दे रहा हूँ रोल फाव गाड़ी को आच़ा ठीके ठीके रोल थोख भी पाओ बताओ क्या हो गया बुनि लोसेंटोस गवर्मेंट को पागल बनाया है उसके के बाद मैं प्रेजिडेंट बना हूँ मैं तुम्हें ऐसी शक्तिया दे सकता हूँ तुम्हें 10 bilion क्या 100 billion भी कम लगेंगे क्या ऐसा तू क्या करने वाले तूम मैं तुम्हें ऐसी शक्तिया दूँगा तुम किसी भी चीज को टच करोगे तो वो डायमंड की बन जाएगी क्या किसी भी चीज को टच करोगे वो डायमंड की बन जाएगी हाँ बच्चे किसी भी चीज को टच करो वो बन जाएगी डायमंड की क्या तुम्हें ऐसी शक्तिया चाहिए हाँ हाँ मुझे ऐसी शक्तिया चाहिए पर बच्चे तुम्हें प्रोमिस करना पड़ेगा जिसने तुम्हें मुझे मारने के लिए बेजाए तुम उसको जाके मारोगे और मुझे छोड़ दोगे मैं प्रोमिस करता हूँ अगर तुम मुझे किसी चीज को डाइमंड करने के शक्तिया दोगे तो मैं उस गुंडे को मारूँगा और तुमको छोड़ भी दूँगा ओके बच्चे फिर तयार हो जाओ हाँ मैं तुम्हें को दैर हूँ डाइमंड बाबा, डाइमंड बाबा, डाइमंं माबा, डाइमंड बाबा की जह बच्चे तुम तायार हो वह शक्तिया बतने के लिए मैं तो बिलकुल त्यार हो मेरे साथ क्या हू रहा है मेरे बच्चे तुम्हें तुम्हारी सख्था YOURS मिल चूकी है क्या सही में आप क्या करू क्या करू क्या करू मैं केजी में चीज को टेच करूँगा तो वो डायमट की बन जाएगी किसको टेच करूँगा आपको टेच करूँ क्या अरे बच्चे मुझे डायमट का नहीं बनना गाड़ी को टेच करो अच्छा ठीके इस गाड़ी को बढ़ा बड़ से टैच करते देखते क्या ये diamond की मनेगी 3,2,1 तो काईसर अभी आप देख सकते हैं इस गाड़ी का पूरा का पूरा color change हो चुका है और ये गाड़ी तो diamond की बच चुकी है अरे थैंक्यू प्रेजिडेंट सर आप तो बहुत ही खतरनाक निकले तो काईजर अभी आप देखसे तू मैंने यहाँ पर एक पुलिस की वैन को पूरो का पूरा डायमंड में कनवर्ट कर दिया है ये तो बहुत ही जादा खतरनाक है क्या आपने कभी देखिए एक पुलिस वैन वो भी डायमंड की मैंने तो कभी नहीं देखी तो काईजर अभी प्रेजिडेंट सर ने तो मुझे बहुत ही कदरनाक शक्तियां दे दिये अब तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ पर उन्होंने मुझे बोला था जाके उस गुंडे को मारने के लिए जिसने बोला था उनको बारने के लिए तो सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ उसके पास उसको मारूँगा उससे पहले मुझे एक और बार कलर चेंज करना है तो यहाँ पर मैं दूसरी काड़ी लेने वाला हूँ और इसका भी कलर चेंज करूंगा इसको पड़ाओ पर से टच करते हैं 321 और काईजर आप देख सकतो यह वाली काड़ी भी पूरी की पूरी डाइमंड में कनवर्ट हो चुकी एक और पूर इसके कार मैंने यहां पर डाइमंड में कनवर्ट कर दी बहुत ही सादा खतर नग रही है चलो बढ़ाओ वट उस गुंडे के पास चलते हैं और उसकी हालत में खडाब करने वाला हूँ तो काईजर अभी हम उस गुंडे के घर पुलिस वाला और बुडू तो तो बहुत यह चल दिया गया प्रेजिडेंट कहां पर है प्रेजिडेंट अभी बताता हूँ तो काईजर इसको बताना है कि प्रेजिडेंट कहां पर है कौन सा वाला प्रेजिडेंट बता हूँ लगता है यह वाला सही रहेगा यह कियरा प हुआ भी गोली मारें ये। एक आख में पोड़ी मारें इंधर इंधर इदर पूरे पेट पे भोली बारेंगे ये हाथ पे गोली मारेंगे इस ते हमें बहुत ही परेशांग अब हमारे घर से अमिको Gesetz हुआ हैं और काई शर्व अब यहां से निकल चुक्प है उपके पुरे पूरी गरम्हें पूरे आग लगा दिए उसके उपके उपकराग आग लगा दिए और चो प्रेशिडेंट ने बोल्ड़ा था रोकर को मारना है हमने वो तो कर दिया अब बारी अब बारी पूरी की पूरी दुन्या खरीदने की तो काईजर आपको तर बता ये हमारे पास आचुकी एक खतनाग बावर तो अब मैं बहुत सारी चीज़े खरीदने वाला हूँ जो की ओने वाली है डायमंड की मतलब या नॉर्मल चीज़े खरीदूँगा उन सब को टच करके डायमंड का बनाने वाला हूँ बहुत ही जादा मजाने वाला है चुलो बड़ा पढ़ जलते हैं सारी की सारी चीज़े करते हैं डायमंड में तो काईजर अभी मैंने वो सारी की सारी चीज़े खरीद लिये जो की मुझे चाहिए और मैं उन सब को diamond का convert करने वाला हूँ सबसे पहले हमारे पास है दो दो private jet ये एक वो दो ये दो दो private jet हमारे पास आचुके हमारे पास आचुके दो दो bikes और दो दो Lamborghini आप देख सोगे बिल्कुल black color की Lamborghini है ये मुझे बहुत ही सस्ते में मिल गई थी है और अब में इंको टेच करकरके diamond का बनाने वाला हूँ तो फड़ा हमाटे सबको टच करते हैं सबसे पहले यह वाली बोर्ट दूसरी बोर्ट में एक बार में सारी की सारी टच करने वालों फिर एक बार में सबका सब डायमंड में कनवर्ट होने वाला है सारी पाइच करते हैं लैंबोर्गिनी यह प्लेन और यह हमारा आखरी प्ले कि नहीं भी क्या ही चमक लिए बिल्कुल डायमड वाली और हमारी दोनों बाइक भी पूरी डायमड ही हो चुकी है और अब बढ़िया बढ़िया प्राइवेट हेलिकॉप्टर आप देख सो पूरे डायमड के चमकते वे और यह बारी पूरी डायमड में गनवर्ट हो चुकी यह लैमड़के नी प्लेन, बाइक, हेलिकॉप्टर या फिर बोड मुझे तो है सबसे अची लैमड़के नी और प्लेन लगे आपको कहला का पड़ा पड़ से बता देना और भी हम क्या क्या चीज़े डायमड में कंवर्ट करें वो भी पड़ा पड़ से कमेंट करके बता तो कहा है सर आची वीडियो से विट्विटाइए अगर आपको आइस वीडियों चीज़े लाइक कर देना जैबो सब्सक्राइब कर देना पता रहें इस नीए वीडियो फूट आफवाट से कमेंट करके बता देना और इस इस्ट्राम और डिसकॉर्ट इस्वें में वापे